तो इस वीडियो में हम बात करेंगे एक वेबसाइट के जिसके थूरू यू के डाउनलोड डिजाइनिंग सॉफ्टवेर लाइक ओटोटेस्क इन्वेंटर आटोकेड एंड अधर वेरियस सॉफ्टवेर्स देट आर वेरी यूसफूल इन डिजाइनिंग इन दे फिल्ड ओफ मेकैनिकल एंड सीविल ओकेड सो यहां पर हम जाएंगे सर्च करेंगे और टो ऑटोडेस्क इस वाली वेबसाइट पर जाएंगे या फिर ओटोडेस्ट इस्टुट्वेर्स सॉफ्टवेर फ्री तो इस पर हम यहां पर क्लिक करेंगे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद हमारे पास एक इंटेरफेस आएगा यूप यहां पर देख सकते हैं आप एज्टूडेशन स्टुडेंट्स तो आप एजुकेटर अगर आप स्टूडेंट है तो आप स्टूडेंट सेक्षिन पर जाएंगे और आप एज्जूकेटर है then you will be clicking on educator option तो यहां पर आपको सबसे पहला है जो काम है आपको क्या करना होगा आपको यहां पर हम get started पर click करेंगे तो जैसे get started पर click करेंगे आप देख सकते हैं कि हमारे सामने यहां पर software आ चुके हैं you can see fusion 360 rivet and rivet AutoCAD web inventor professionals तो यह सारे product है you can download over here for free of cost for one year only okay after compilation of one year then you will have to purchase its license okay तो at least एक साल के लिए हैं आप बहुत कुछ सीख सकते हैं if you are very eager to learn new skills तो अब हम देखते हैं कि क्या करना होता है इसके लिए सबसे पहले हमको account create करना होता है जैसे कि हम students पर click करते हैं तो यहां आप देख सकते हैं X is the Autodesk education plan तो आपको क्या करना होगा पहला पहला पॉइंट यहां पर इनने मेंशन किया हुआ है create an Autodesk account confirm eligibility not you may be asked to provide documentation ओके डाउनलोड दाउनलोड एंस्टोल software तो आपको यहां पर इस website पर account create करना होगा उसके बाद आपको अपनी eligibility बतानी होगी whether you are eligible for this product or not अगर आप student है तो student के लिए आपको क्या करना होगा अगर आप किसी college में graduation या अंडर graduation post graduation है कर रहे हैं तो आपको अपनी college ID महाँ पर upload करनी होगी और अगर आप working professional है then you have to show your ID card of your organization if you are an educators then you will be having your ID card तो आपको तीन documents दिखाए जाएंगे तीन documents से आप कुछ भी upload कर सकते हैं ठीक है एजे प्रूफ आफ यॉर आईडी तो यहां पर sign in का option आ रहा है तो sign in option पर आप click करेंगे अगर आपने पहले से already account मनाया हुआ है तो आपको next करना होगा लेकिन if you are visiting first time on this website then you have to create an account create an account पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर आपका first name, last name, email address और यहां पर click करके आपको आगे बढ़ना होगा create account ओके क्योंकि मेरा already account बना हुआ है तो मैं इसको further नहीं proceed करूँगा ठीक है आप जैसे create account करेंगे तो आपके पास एक email आपकी email address पर एक mail आएगा होँआ से आपको अपना email confirm करना है verify करना है जैसे verify हो जागा देन आप फिर से back हो करके इस website पर आएंगे और फिर sign in का अपने email डाल करके sign in कर देंगे और जो आपका password होगा उसको डाल देंगे फिसके बाद वो आप से मांगेगा आपके documents तो आपके पास you will be having 40 days to upload your documents जो मैंने बता है like id card तो within 14 days you have to upload your id card ओके तो जैसे के मैं मैंने इसमें account create किया था तो मैंने यहाँ पर अपने college id लगा दी ती उसके बाद एक दो दिन के बाद ही उनका mail आया था और के उन्होंने बोला कि उस mail में mention किया हुआ था कि आप product को download करने के लिए eligible है now you can access our website and download many software ओके तो जैसे के अब देखते हैं get product पे आप click करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आप सब product आपको यहाँ पर नजर आ जाएंगे ठीकर CAD है fusion 360 रिविट है और रिविट और यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं आप AutoCAD का भी option आपको मिल जाएगा ओके अगर आप AutoCAD यहाँ पर डाउनलोड करना चाहते हैं और यू कें तो देन यू कें इसली डाउनलोड इट फ्रॉम दिस वेब साइट तो आप देख सकते हैं के यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूं यह चीजे यहाँ पर ओटोकेड आप डाउनलोड कर सकते हैं और इस केस में मैंने यह वाला सोफ्ट्वेर डाउनलोड किया ता हैं पर इिन्वेंटर प्रोफेशनल यह भी एक डिजाइनिंग का सोफ्ट्वेर है लाइक ओटोकेड थोड़ा सा डिफ्रेंस है इसमें ओटोकेड ओटोकेड के कंपरीजन में तो फिर आप जैसे इसको डाउनलोड करेंगे अकाउंट बनाने के बाद जैसा आपका अकाउंट वेरिफाई हो जाएगा और अपरू हो जाएगा तो गेट स्टार्ट पर क्लिक करे खरेंगे और फिर जैसे टी स्टार्ट पर क्लिक करेंगे अब यहाप दो अपसराइएगा डाउनलोड और अपिंस्टल्स तो आप महां से डाउनलोड करें सकते हैं और ईसिली अप महां से दंवलान करेंगों ऋपर qat ऑके सब्सक्राइज हमाद में और और दंएशने और द तो आप यहाँ पर student कर सकते हैं, ठीक है, educator कर सकते हैं, school IT administration, design committee कर सकते हैं, तो यहाँ पर जैसे कि मैं student प्रकरत हूँ यहाँ आपको date of birth करना डालने पढ़ेगी, आपको next करना पढ़ेगा, तो once your account is verified, then you can download and install the softwares as per your requirements, so guys, hope this video will be beneficial and informative for you, so इस वीडियो को यहाँ पर end करते हैं, और आपको यह वीडियो अच्छी लगे, तो इसको share करें, और comment करें, और comment में बताएं कि आपको इसके अलावा और किस तरह की वीडियो चाहिए, related to education and technology, तो इस वीडियो को यह पर end करते हैं, तब तक के लिए, bye bye, take care मिलते हैं next video में,